अब बात करेंगे, एक छोटी सी हेडिंग है Thermodynamic Variable, पहले इसकी बात कर लेते हैं। मतलब थर्मोडायनेमिक हमने क्या बताया था कि थर्मोडायनेमिक सिस्टम होता है जिसको कि प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर और इंट्रोपी, इंथैल्पी भी होता है, एक और वर्ड होता है, वहाँ पर फिलहाल जरूरत नहीं थी इसलिए नहीं बोले। होता तो बहुत कुछ उसमें है ना भाई, किसी को एक्सप्लेन करना है तो बहुत सारी प्रॉपर्टी है। वो चलता है तो आंखें ऐसे ऐसे करता है, वो ऐसे ऐसे, मतलब किसी को आपको प्रॉपर्टी उसी बतानी है तो कई तरीके बता सकते हैं ना, लेकिन यहाँ यही चार पर्याप्त थी। तो Thermodynamic Variable का मतलब होता है कि हीट देने पर कोई सिस्टम में कौन कौन सी चीज वेरी होती जो आपको दिखती है, या आपको इसको एक्सप्लेन करने के लिए कौन कौन से पैरामीटर्स आप बता सकते हैं। तो लिखिए जरा कहानी, the thermodynamic state, bracket लीजिएगा macroscopic state, macroscopic MACRO, MACRO, microscopic state. क्या मतलब माइक्रोस्कोप जानते हो? दो वर्ड होते हैं, माइक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक, दो वर्ड हैं, एक है मैक्रोस्कोपिक, माइक्रोस्कोपिक, एक होता है माइक्रोस्कोपिक। सुना नाम आपको भी आपने? माइक्रोस्कोपिक का मतलब होता है मोटा मोटा, नहीं जी, मोटा मोटा, मोटा मोटा, वो मोटा मोटा नहीं, मतलब जो बाहर से दिखे। भाई जैसे कहते हैं भाई किसी की शादी तय हुई, कहन वो लड़का देखने में बढ़िया है, सुंदर है, ये है वो है, बड़ी बड़ी आंखें हैं, ऐसा है, सर में बाल पूरे पूरे हैं, ठीक है, वो है माइक्रोस्कोपिक। और माइक्रोस्कोपी भी लोग जो करेंगे कि थोड़ा देखें, मतलब उसे वैसा कलर दवा है लेकिन लड़का बढ़िया है, यानी उसने कहा कौन सी बात की, माइक्रोस्कोपी की बात की, ठीक है। तो माइक्रोस्कोपी का मतलब हम जो बात कर रहे हैं Thermodynamic Variable में, वो मोटे मोटे तौर पे जो हमको सामने दिखता है उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो लिखिएगा the thermodynamic state, जिसको कहते हैं microscopic state, is determined by four observable properties, जो ऑब्जर्व कर सकते हैं मोटा मोटा, बाय फोर ऑब्जर्वेबल प्रॉपर्टीज। जैसे लड़कियों की जब शादी अब तो दूसरे तरीके से तय होती है, गांव वगैरह जब तय होती है तो पहला जो माइक्रोस्कोपिक होता है, लड़की देखने में ठीक है, इसके बाद गा लेती हो, ढोलक बजा लेती हो, खाना बना लेती, तो ये अभी तो नहीं होता है, अभी तो गा ही नहीं लेती हैं, अभी तो यूट्यूब लगा देंगी, वो लगा देंगी, नाचो। अभी पहले तो क्या होता था, ये माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी होती है, देखने में अच्छी, सास ससुर को लग जाए ठीक है, क्योंकि लड़का देखने जाएगा नहीं, बहुत पहले की बात कर रहे हैं।
तब तो लड़के वाला है, लड़के से वो लड़की ठीक है तो ठीक है, वो शुक्ला जी की लड़की अच्छी, वो उसी शादी करनी। तो जब उसको बातचीत होगी तो गाना गा लेते, ढोलक बजा लेते, खाना बना लेते, कहना खाना बहुत बढ़िया बनाओ, तो ठीक है, और क्या करना है। तो ये क्या है, ये माइक्रोस्कोपिक है, ठीक है। लेकिन माइक्रोस्कोपिक लेवल पे अलग बात हो रही है, हम माइक्रोस्कोपिक बात कर रहे हैं। ये ना एग्जाम्पल इसमें लिख देना, पता चला कि ये भी सर ने बताया था। क्या लिखा, determined by four observable properties like the chemical composition, like the chemical composition, यानी पहली प्रॉपर्टी हम उसकी क्या देखेंगे कि उसका केमिकल कंपोजिशन कैसा है। केमिकल कंपोजिशन, कहीं कहीं पर केवल कंपोजिशन लिखा होगा तो कंफ्यूज ना होना। Comma pressure, pressure, volume and temperature, volume and temperature. चिंता मत करिए, ये लगभग जो हम बता रहे हैं आएगा आएगा नहीं एग्जाम में, मतलब आ सकता है, ठीक है। Pressure, volume and temperature are called thermodynamic variable, are called thermodynamic variable. देखो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत है, अगर छोटी हेडिंग भी आएगी तो आपको कम से कम एक पेज लिखना पड़ेगा, ठीक है। जैसे what is temperature अभी हम लिखाएंगे तो थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा उसको, ठीक है। Are called thermodynamic variable. तो थर्मोडायनेमिक वेरिएबल समझ में आ गया, ठीक है, जो दिखते हैं सामने से, माइक्रोस्कोपिक। फिर अगर आप चेंज करके लिखिए, for a homogeneous system, for a homogeneous system, for a homogeneous system the composition is fixed. For the homogeneous system the composition is fixed. भाई आपने कहा भाई एक बर्तन है, एक सिलेंडर है, उसमें हमने हाइड्रोजन गैस भरी हुई है, तो कंपोजिशन फिक्स हो गया ना। System the composition is fix, वो तो फिक्स हो गया, ठीक है। किसी गैस, किसी सिलेंडर में मान लिया आपने H2O gas ले ली, तो हमने बता दिया ना कि उसमें कौन कौन सी गैस है, तो उसका कंपोजिशन कैसा हो गया, फिक्स्ड हो गया। सो तो इसका मतलब आपको अगर सिस्टम को एक्सप्लेन करना है तो कौन से वेरिएबल के केवल लेंगे आप, प्रेशर लेंगे, टेम्परेचर लेंगे और वॉल्यूम लेंगे, यानी हर जगह कंपोजिशन नहीं लिखा जाएगा। तो for a homogeneous system composition is fixed, so the system is determined, so the system is determined completely, so the system is determined completely by the variables pressure, pressure P, volume V and temperature.
और टेम्परेचर हमेशा एब्सोल्यूट लिखा जाता है, कैपिटल टी। क्यों भाई? जो टेम्परेचर की डेफिनेशन सेल्सियस साहब ने दी थी, जो उनका कहना था बॉइलिंग पॉइंट ये होता है, फ्रीजिंग पॉइंट ये होता है, कहा दिया था ना, तो वो ऑथेंटिक नहीं था। क्योंकि अगर आप बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री आप कह रहे हो कि पानी खोलेगा तो आप उसको क्या नापोगे, 100 डिग्री। यानी आपने, उन्होंने कहा पानी लो चढ़ा दो, जब खोलने लगे आप थर्मोमीटर डालो सेल्सियस नापने वाला तो 100 डिग्री नापेगा। हमने कहा ठीक है, हम लेके चले गए रोहतांग पास हिमालय, वहाँ पानी उबाला हमने और थर्मोमीटर डाला तो देखा 70 डिग्री नाप रहा है, क्योंकि प्रेशर डाउन होगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी डाउन हो गया। तो इसीलिए हर जगह कौन सा कॉन्सेप्ट लिया गया है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर। जहां आप टेम्परेचर बोलेंगे आप समझ जाएंगे एब्सोल्यूट की बात हो रही है, ठीक है। तो इनको कहते हैं Thermodynamic Variable. मेन ये तीन है, प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर। अब सिंपल सी बात है, ये प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर का कुछ रिलेशन होगा। जैसे इंटर में आपने पढ़ा PV is equal to nRT, एक ये रिलेशन पढ़ा आपने, पढ़ा है ना। आपने PV to power gamma is equal to constant पढ़ा, आपने वंडर वाली क्वेश्चन पढ़ा P plus A upon V square V minus B is equal to RT, ये पढ़ा आपने। तो ये सब इक्वेशन ऑफ स्टेट्स कहलाती हैं। इनको रिलेट करने वाले जो इक्वेशंस होते हैं उनको कहते हैं equation of state, कि इस स्टेट को किस इक्वेशन से रिप्रेजेंट किया जाए। बात समझ नहीं आई? तो नीचे लिखिए, the equation of state is given by, the equation of state is given by, हम ऐसे लिखेंगे, function of pressure volume temperature is equal to 0। इसका मतलब ये हुआ कि एक ऐसा रिलेशन है जिसमें प्रेशर है, वॉल्यूम है और टेम्परेचर है, ठीक है। जैसे हम आइडियल गैस की बात करें तो हम ये इक्वेशन लिखेंगे, इसको कहेंगे equation of state. एग्जाम्पल लिख लीजिए इसमें, example, the equation of state for an ideal gas, the equation of state for an ideal gas is given by PV is equal to RT। ये इक्वेशन ऑफ स्टेट हो गई। मतलब एक ऐसी इक्वेशन जो किसी स्टेट को इस प्रकार से रिप्रेजेंट करे, ये सब इक्वेशन ऑफ स्टेट है, ठीक है। Where R is a universal gas constant, where R is the universal gas constant. दूसरा लिखिएगा, van der Waals gas equation, for van der Waals gas, for van der Waals gas, मतलब जिस गैस के बारे में वंडरवाल ने बात की थी उसको हम एक्सप्लेन नहीं करने जा रहे। Van der Waals gas, equation of state is, equation of state is P plus A upon V square V minus B is equal to RT। सुना है? 11th में जैसे स्टूडेंट जाता है डायमेंशन पढ़ता है, वहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाती है, नहीं इसको एक्सप्लेन नहीं किया जाता है, लेकिन वहाँ पर कांस्टेंट की डायमेंशन पूछी जाती है, <clears throat> where A and B are constants. तो ये कहलाता है equation of state. Equation of state का मतलब होता है किसी भी सिस्टम में प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर का जो रिलेशन आप लिखते हो, एक रिलेशन इक्वेशन टाइप का, उसी को हम equation of state कहते हैं। समझ में आ गई बात? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।